कनाडा में दुनिया का सबसे बड़ा प्राकृतिक आइस स्केटिंग रिंक फिर से आम लोगों के लिए खुल गया है National Capital Commission, NCC, ने कहा है ये दो साल बाद इस बार खोला गया है सबसे पहले ये रिंक 50 साल पहले खोला गया था यह 7.8 किलोमीटर लंबी स्केटिंग रिंक रिड्यू कैनाल स्केटवे पर बनी है यह एक नहर है जो सर्दियों में जम जाती है वह भी इतनी सख्त हो जाती है कि इस पर आप बेहतरीन स्केटिंग कर सकते है कनाडा की राजधानी ओटावा में मौजूद इस नहर को यूनेसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दरजा मिला हुआ है कितनी भी भयानक सर्दी क्यों न हो लेकिन स्केटिंग के चहेते यहां जरूर आते हैं इसके पहले दो वर्षों तक यह नहर स्केटिंग के लिए खोली नहीं गई थी क्योंकि यहां पर परियाप्त मात्रा में बर्ष नहीं जमी थी NCC ने कहा कि बढ़ते तापमान की वजह से पिछले दो साल सही बर्ष नहीं जम पाई इसलिए स्केटिंग नहीं हुई फिलहाल प्रिटोरिया ब्रिज और बैंक स्ट्रीट के बीच 1.9 किलोमीटर लंबा स्केटिंग रिंग खोला गया है यहां पर 12 इंच मोटी बर्फ जमी है नियमों के अनुसार यह तभी रिंग तभी खोली जाती है जब 10 से 14 दिन ऐसा ही तापमान बना रहता है साथ ही यह भी देखा जाता है कि तापमान लगातार माइनस 20 डिगरी सेल्सियस से माइनस 10 डिगरी सेल्सियस के बीच हो इस बार यह दोनों स्थितियां बर्फ जमाने और एक छोटे सेक्शन को खोलने के लिए सही बनी हुई थी इसलिए खोला गया